Hello everyone, welcome back to my channel cook with Kafiya. तो कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब ठीक होंगे। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ ये हेल्दी सब्ज़ी की रेसिपी, जो कि इस तरीके की बेल पर ये आते हैं और इनको जो है Kundru के नाम से जाना जाता है और काफ़ी अलग अलग जगह इनको अलग अलग नामों से जाना जाता है। इनको खाने के काफ़ी ज़्यादा फ़ायदे हैं, ऐसा माना जाता है इनके सेवन से वज़न भी कम होता है, कैल्शियम पोटेशियम बहुत ज़्यादा होता है इनके अंदर और इसके फ़ायदे जानने के लिए आप गूगल कर सकते हैं। तो आज हम इसी की सब्ज़ी बनाकर जो है तैयार करेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसको जो है अच्छे से वॉश करके ऊपर से मैंने इस तरीके से इसको कट कर लिया है गोल गोल। आप चाहें तो इसको अपने हिसाब से कैसे भी कट कर सकते हैं, वो आपके ऊपर है। फिर मैंने देखिए यहाँ पर ये सारे कट अच्छे से कट कर लिए हैं। अब मैंने लिया है एक फ्राई पैन। फ्राई पैन के अंदर मैंने ऐड कर दिया है ऑयल। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने ऑयल की क्वांटिटी जो है तकरीबन थ्री टेबल स्पून रखी है। अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी सारे कट किए हुए Kundru. फिर इसको डालकर जो है यहाँ पर अच्छे से फ्राई कर लेना है। तो इसको ज़्यादा फ्राई मतलब हल्का सा जो है इसमें इसका कलर चेंज होने तक इसको फ्राई करें। ज़्यादा मतलब इसका कलर चेंज नहीं करना, बिल्कुल ब्राउन नहीं करना है, हल्का सा कलर चेंज करना है। फिर देखिए इनको तकरीबन एक से दो मिनट में अच्छे से फ्राई हो गया है, मैं इनको निकाल लूँगी। कुछ इस तरीके से हल्का सा इनका कलर आ गया है तो इसको बस निकाल लेना है, ज़्यादा इसको ब्राउन नहीं करना। अब मैं जो है सारे इसमें से निकाल लूँगी। और यहाँ पर मैं आपको एक बात और बता दूँ, अगर आप ये अपने डाइट के लिए बना रहे हैं तो आप इसको चाहे तो बिना फ्राई करके ही बना सकते हैं। जिस तरीके से मैं आगे बनाऊँगी बस आपको फ्राई नहीं करना पड़ेगा। और अगर आप ऐसे ही बना रहे हैं तो इस तरीके से आप सेम रेसिपी फॉलो करके बना सकते हैं, बहुत टेस्टी रेसिपी बन के तैयार होगी। अब देखिए मैंने थोड़ा सा तेल इसमें से निकाल लिया है और बाकी तेल में मैंने ऐड कर दिया है ज़ीरा। तो यहाँ पर जो है मैंने इसमें एक चम्मच ज़ीरा ऐड किया है, एक चम्मच इसमें ऐड कर देनी है सरसों। तो सरसों से इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। तो अब इन दोनों चीज़ों को थोड़ा सा फ्राई कर लेना है, सरसों को हल्का सा कलर चेंज होने तक। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ लहसुन। तो यहाँ पर जो है चार से पाँच जगह मैंने बारीक बारीक कट कर लिए, यहाँ पर आप देख सकते हैं। और इसको डालकर जो है अच्छे से फ्राई कर लेना है। तो इन तीनों चीज़ों का फ्लेवर जो है सब्ज़ी के अंदर बहुत अच्छा आता है और इन तीनों चीज़ों का तड़का भी बहुत अच्छा लगता है किसी भी चीज़ में हम करते हैं तो। फिर देखिए इसमें ऐड कर दूँगी मैं यहाँ पर हरी मिर्ची। तो मैंने यहाँ पर चार से पाँच हरी मिर्ची कट कर ली हैं। एक बड़े साइज़ की प्याज जो है मैंने इसको बारीक बारीक कट कर लिया है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब इसको डालकर भी अच्छे से फ्राई कर लेना है जब तक ये हल्की सी ट्रांसपेरेंट नहीं हो जाती और इसका कलर जो है चेंज नहीं हो जाता। तो इसको कुछ इस तरीके से रेडी कर लेना है। तो आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा इजी रेसिपी और बेसिक से इंग्रेडिएंट्स के साथ बन जाती है ये, और इसको बनाना ही बहुत ज़्यादा आसान है। फिर देखिए प्याज का कलर यहाँ पर अच्छा हो गया है। अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी हल्दी पाउडर। तो आधा चम्मच मैं इसमें हल्दी पाउडर ऐड कर रही हूँ और एक चम्मच मैं इसमें ऐड करूँगी धनिया पाउडर। तो आप चाहें तो कम भी ऐड कर सकते हैं। फिर देखिए यहाँ पर कश्मीरी लाल मिर्च भी ऐड कर रही हूँ एक चम्मच। अगर आप चाहें तो इसमें दूसरी वाली लाल मिर्ची ऐड कर सकते हैं, लेकिन ये जो है मैं कलर के लिए ऐड कर रही हूँ क्योंकि मैंने यहाँ पर इसमें हरी मिर्ची भी ऐड करी है।
फिर इसमें ऐड कर देना थोड़ा सा पानी। तो पानी डालकर भी इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है और यहाँ पर जो है पानी की मदद से इसको अच्छे से भून लेना है, क्योंकि सारे मसाले जो है सूखे सूखे हो गए हैं तो इसलिए थोड़ा सा इसमें पानी डालना पड़ रहा है ताकि मसाला अच्छे से भुन जाए और इसकी स्मेल वगैरह निकल जाए। अब इसमें ऐड करना है आधा चम्मच चाट मसाला और साथ ही मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक बड़ा चम्मच जो है बेसन। तो बेसन से इसकी बाइंडिंग बहुत अच्छी होगी और ये जो है टेस्ट में बहुत अच्छी हो जाएगी सब्ज़ी। तो इसमें ये बेसन डालकर मैं ऐड कर रही हूँ तो बहुत अच्छी सब्ज़ी बन के तैयार होगी और बहुत यूनिक सी। तो इसको डालकर यहाँ पे अच्छे से मिक्स कर लेना है और इसको जो है कुछ देर ऐसे ही मिक्स करना है। फिर इसमें ऐड कर देना है सारे Kundru जो मैंने यहाँ पर फ्राई करके रखे थे, तो इसको डाल देना है और इसको डालकर भी यहाँ पर इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो यहाँ पर देखिए मैंने जो जैसी बेसन डाला है उसका डायरेक्ट बाद ही मैंने यहाँ पर Kundru ऐड कर दिए हैं इसमें। अब इसको डालकर यहाँ पर मिक्स कर लेना है ताकि जितना भी ये मसाला है अच्छे से इस पर कोट हो जाए सारे Kundru पे और इसके साथ जो है मसाले के साथ इसको कुछ देर पका लेना है। जितने अच्छे से आप इसको मसाले के साथ पका लेंगे इसका टेस्ट और अच्छा हो जाएगा, क्योंकि मैंने इसको ऑलरेडी अच्छे से फ्राई कर रखा है तो ये गले हुए तो हैं ही, बस इनको थोड़ा सा और पकाना है। तो इसमें अब ऐड कर देना है टमाटर। तो यहाँ पर जो है दो बड़े साइज़ के टमाटर मैंने कट कर रखे हैं, वो मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। और थोड़ा सा मैंने इसमें ऐड कर दिया है नमक। तो नमक जितना आप खाना पसंद करते हो उसके हिसाब से नमक इसमें ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने इसमें थोड़ा सा नमक ऐड किया था, अब थोड़ा सा और डाल रही हूँ। तो तकरीबन मैंने इसमें आधा चम्मच नमक ऐड किया है, आप यहाँ पर टेस्ट करके नमक इसमें ऐड कर सकते हैं। फिर देखिए इसका कलर जो है कितना ज़्यादा प्यारा है, इसमें मैंने टमाटर भी ऐड कर दिए हैं और इसमें कश्मीरी लाल मिर्ची भी ऐड करी थी। तो इसका कलर आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा अच्छा है सब्ज़ी का। अब इसको डालकर ऐसे ही मिक्स कर लेना है और टमाटर गलने तक इसको अच्छे से पका लेना है, क्योंकि ये ऑलरेडी सब्ज़ी जो है अच्छे से गली हुई है, बस इसको अब टमाटर को गलाना है इसमें। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हल्का सा मैं इसमें पानी का छींटा मार रही हूँ और इसके ढक देना है ढक्कन तकरीबन पाँच मिनट के लिए। पाँच मिनट तक इसको ऐसे ही भाप में पका लेना है, फिर इसका ढक्कन हटाना है और इसको चेक कर लेना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं इसको जो है चेक कर रही हूँ। तो देखिए कितना ज़्यादा प्यारा कलर आया है इसका। अब थोड़ा सा इसमें ऐड कर देना है लेमन। तो यहाँ पर जो है मैं आधा लेमन इसमें ऐड कर रही हूँ, आप चाहें तो थोड़ा कम भी ऐड कर सकते हैं। और देखिए कितने अच्छे से ये जो है फ्राई हो रही है, ऊपर तक तेल इसका रिलीज़ हो रहा है, आप देख सकते हैं यहाँ पर। फिर इसको यहाँ पर डाल देना है, इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है और लीजिए हमारी सब्ज़ी जो है बन के रेडी हो चुकी है। बहुत टेस्टी सब्ज़ी बन के तैयार होती है। आप चाहें तो इसको रोटी पराठों के साथ सर्व कर सकते हैं या आप इसको दाल चावल के साथ सूखी सब्ज़ी के तौर पे सर्व कर सकते हैं। बहुत टेस्टी लगती है खाने में। आप इसको एक बार बना के ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं आपने रेसिपी ट्राई की है नहीं, या आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अच्छी लगी है तो प्लीज़ video ko like कर दें, मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को subscribe करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। तो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में न्यू टेस्टी रेसिपीज़ के साथ। Thanks for watching this video.